जय हिंद साथियों, आज का टॉपिक हम लोग का है विभाज्यता या Bhajyta ke niyam, है ना। और दो से पंद्रह तक, दो से पंद्रह तक के की संख्याओं को हम लोग भाज्यता से संबंधित संख्याओं को हल करने वाले हैं। और सभी का रूल और सभी का क्वेश्चन जो बनता है, ssc रेलवे सभी क्वेश्चन को इसमें कवर किया गया है। और इसका प्रयोग कहाँ होता है, जब आप लोग अभाज्य गुणनखंड करेंगे या क्वेश्चन नंबर पहला देखिए, ये आपको समझ में आ रहा है। आप कहेंगे कि मोबाइल नंबर लिख दिया है क्या, मोबाइल नंबर नहीं है। यहाँ पर आपको पूछा जाएगा कि ये दिया गया संख्या किस अंक से विभाजित है। चार ऑप्शन आपके पास है, पाँच, दस, दो, नन ऑफ this. अब आप कहेंगे किससे विभाजित होगा, इतना लंबा संख्या भाग देंगे, क्या हुआ, पेज भर जाएगा ना। बस आपको रूल अगर पता होगा तो आप रूल के द्वारा इसको हल कर सकते हैं। ये संख्या हम बता सकते हैं कि पाँच से भाज्य है, क्यों कि सिर्फ लास्ट वाली संख्या वह देखिए ना, पाँच है ना, पाँच से विभाजित है, कैसे है, तो ये पूरा रूल आपको वीडियो में पूरा क्लियर और विस्तृत तरीके से अध्ययन किया गया है। तो वीडियो के एंड तक जब बने रहेंगे तो पूरा नियम सीख पाएंगे, है ना। अगर जल्दीबाजी करेंगे तो जल्दीबाजी में कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि जल्दीबाजी में सफलता नहीं मिलती है, सिर्फ टेंशन मिलता है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा भी क्वेश्चन देख सकते हैं आप, ये देखिए दूसरा। अब कहेंगे ये भी तो कुछ लंबा ही है। अब ये दिया जाएगा कि ये संख्या किस अंक से विभाजित है। ऑप्शन है आपके पास दो, तीन, पाँच, इनमें से कोई नहीं। आप कहेंगे कि ये संख्या किससे विभाजित है, तो ये संख्या आपका तीन से विभाजित है। क्यों कि सभी अंकों को जोड़ दीजिए, छः तीन नौ, नौ नौ अट्ठारह, और यहाँ पे छः तीन नौ नौ है ना, यहाँ पर छः तीन नौ और नौ नौ अट्ठारह, अठारह अठारह छत्तीस, छत्तीस क्या है, तीन से भाज्य है। अब ये कैसे हुआ, ये भी आपको वीडियो में क्लियर विस्तृत तरीके से बताया गया है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा क्वेश्चन ये आपका है ना, तेरह इकसठ दस बावन, ये कैसे किस संख्या से विभाजित है, तो ये ग्यारह से विभाजित होगा। क्यों कि सम और विषम स्थानों के अंकों का योग है ना, योगों को जब हम घटा देते हैं तो जीरो या ग्यारह का गुणा जाता है तो क्या होता है, वह ग्यारह से भाज्य होता है। इसको भी विस्तृत चर्चा किया गया है। प्लस आगे बढ़िए, यहाँ पर देखिएगा कि ये वीडियो में क्वेश्चन ssc स्नातक स्तर में देखिए कैसे बनता है क्वेश्चन, ठीक है ना। जब आपको रूल पते नहीं रहेगा तो इसको हल कर पाएंगे, हल कर पाएंगे, सभी ऑप्शन को बारी बारी से रखेंगे और सभी को ऑप्शन को बारी बारी से रख के भाग करने में सब में एक एक मिनट का समय लगेगा। यानी एक क्वेश्चन को हल करने में पाँच मिनट, चार ऑप्शन चार मिनट, एक मिनट रंगने में गोल आए। अभी तो ऑनलाइन हो गया है क्लिक करने में, तो पाँच मिनट आप एक क्वेश्चन में ले लेंगे। अभी दिल्ली पुलिस का भी है, देखिए दिल्ली पुलिस वाले सब घमंड आज आपका टूटने वाला है। अगर भाज्यता से आप सोचते होंगे कि पूरा हम क्लियर कर चुके हैं, तो क्लियर कुछ नहीं होता है, है ना। भले वीडियो आपका ये लंबा होगा, लेकिन पूरा जो नियम होता है ना विस्तृत तरीके से अध्ययन किया गया है, सभी क्वेश्चन को इसमें कवर किया गया है। दूसरा देखिए क्वेश्चन क्या है, दूसरा क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर दिए गए संख्या, यहाँ पर एक सौ छप्पन हैज नौ बयालीस ग्यारह से भाज्य होने वाली है तो हैज के स्थान पर कौन सा अंक होगा? दिल्ली पुलिस एसआई का है 2009 का क्वेश्चन। अगर दिल्ली पुलिस वाले आप हैं तो ये 2009 का क्वेश्चन है, तो पता कब चलेगा? पूरा विस्तृत अध्ययन करेंगे तब तो। वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, एंड तक बने रहिएगा। और पहले ही हम आपको कहना चाहेंगे कि वीडियो ये सबसे अच्छा है, यूट्यूब पर ऐसा वीडियो खोजते रह जाएंगे, मिलेगा नहीं, ओके ना। तो ऐसा इससे पहले तो आप पढ़े नहीं होंगे और वीडियो को देख लेंगे तो पढ़ लेंगे। तो इस वीडियो के लिए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार हमने ट्रिकी वीडियो, बहुत ट्रिकी ट्रिकी वीडियो अपलोड किया और अपलोड आगे भी करेंगे, ओके। तो चलिए, और यहाँ पर देखिए क्वेश्चन वन और क्वेश्चन टू आपको दिया गया है, पूरा विस्तृत अध्ययन किया गया है यहाँ पर। आगे आपको इस वीडियो में पूरा इसका आंसर बताया जाएगा और सॉल्व भी किया गया है, ओके। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों और देखते हैं कि वीडियो में क्या क्या को हल करते हैं। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, तभी आप दो से लेकर पंद्रह तक, दो से लेकर आप दो से लेकर पंद्रह तक की सभी संख्याओं के बारे में अध्ययन कर पाएंगे और सभी कन्फ्यूजन अपना दूर कर पाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ओके। और आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा पहला नियम क्या है। तो पहला हमारा क्या है, दो से भाज्य संख्या, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, देखते हैं अगला क्या है कि दो से भाज्य संख्या। अब दो से भाज्य संख्या कौन सी होगी? सिंपल एक रूल है, आप याद रखिएगा, सिंपल सिर्फ है। आप यहाँ पर हम लोग रटेंगे नहीं, सबको ऐसे दिमाग में बैठा लेंगे कि सिर्फ देखेंगे तो उसका आंसर बोलेंगे। कैसे, तो देखिए इसका रूल क्या होता है। यहाँ पर होता है कोई भी संख्या दो से भाज्य होगी यदि उसके इकाई का अंक यानी लास्ट वाला अंक जीरो दो चार छः आठ हो, है ना। कोई भी संख्या दो से भाज्य होगी यदि उसके इकाई का अंक क्या हो, जीरो हो, दो हो, चार हो, छः हो, आठ हो, है ना। इसमें से कोई एक हो सकता है तो वो संख्या दो से भाज्य होगी। कहने का अर्थ ये है कि कोई भी संख्या अगर दो से भाज्य होगी यदि उसके इकाई का अंक जो है ना, इकाई वाला अंक जो हो, इकाई वाला अंक क्या हो, सम हो जाए, तो यहाँ पर क्या है, दो चार छः आठ आपका क्या है, सम ही है ना। और जीरो को सार्वत्रिक यहाँ पर सम बोला जाता है। और सम और विषम के बारे में आपको अधिक जानकारी नॉलेज नहीं है, है ना, तो आप प्लेलिस्ट में यानी हमारे वीडियो पर जाकर देख सकते हैं, चैनल पर विजिट करिएगा और आपको सम और विषम विस्तृत अध्ययन किया गया है। वहाँ पर बताया गया आपको कि क्या ऋणात्मक संख्या सम या विषम है, है ना, क्या ऋणात्मक संख्या सम या विषम है, तो सबसे छोटी सम संख्या बता दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर तो आपको रूल क्लियर हो गया। आपको क्वेश्चन दिखाना चाहेंगे, क्वेश्चन आपका है निम्न में से निम्न दिया गया संख्या दो से विभाज्य है या नहीं है, है ना, दो से विभाज्य है या नहीं है। यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन है तेईस पचास ग्यारह एक चौवालीस। आप लास्ट वाला संख्या देखिए, पूरे को छोड़िए, लास्ट वाली संख्या देखिए पूरे को छोड़ दीजिए, क्या है चार है तो हाँ चार तो है, दो है तो दो भी है, जीरो है हाँ जीरो होगा। इकाई का संख्या क्या होगा, जीरो दो चार छः आठ अगर है तो संख्या क्या है, दो से भाज्य है। अब यहाँ पर ये संख्या आपका क्या होगा, विभाज्य नहीं है ना, तो क्या आंसर हमारा क्या होगा, डी वाला। क्यों कि ये नाइन हमारा लास्ट में नहीं होगा, अगर दो से भाज्य होगा तो नौ नहीं भाज्य होता है, ठीक है। चलिए आशा करता हूँ ये भी आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अब बढ़ते हैं अगले रूल पे। अगला रूल हम लोग का क्या है, तीन से भाज्य संख्या। चलिए जल्दी से सभी नियमों को कवर करते हैं और कम से कम समय लेते हैं आपका। अगला है तीन से भाज्य संख्या। आखिर तीन से भाज्य संख्या कौन सा होगा, चलिए इसका रूल हम लोग देख लेते हैं। रूल क्या डेफिनेशन हमारा है कि दिया गया संख्या तीन से भाज्य होगा यदि दी गई संख्या के अंकों का योग, है ना, जो अंक देगा वो अंकों का योग क्या होगा, तीन से भाज्य हो, तो वो संख्या भी तीन से भाज्य हो जाएगी। अब आपको भाग देने की आवश्यकता नहीं है, जो संख्या आपको दिया है ना उस सभी संख्याओं को जोड़ दीजिए। संख्या दिया है उसके अंकों को जोड़िए, है ना। जैसे अगर मान लीजिए यहाँ पर हमको तीन, ओके, यहाँ पर दे दिया तीन हो गया, तो तीन और यहाँ पर छः दे दिया, छः तीन, इसका अंकों का योग क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा ना। तो नौ हो जाएगा तो ये संख्या क्या होगा, तीन से भाज्य होगा। क्यों कि छत्तीस तो भाज्य है ना, तीन से कटे तीन कम तीन, और तीन दूना के छः, बारह तीन छत्तीस कट गया है ना। तो वही बोल रहा है। अब यहाँ पर देखिएगा एक आपको क्वेश्चन दिया है, और क्वेश्चन क्या है, आरआरबी भर्ती बोर्ड है आपका, रेलवे भर्ती बोर्ड से है, भोपाल परीक्षा से है, ओके। अब ये क्वेश्चन आपका है कि संख्या पाँच हैज़ है ना, पाँच हैज़ सात नौ तीन हैज़ चार यदि तीन से भाज्य है तो हैज़ के स्थान पर कौन सी संख्या होगी। अब हम तो सिंपल रूल पता है ना कि सभी संख्याओं संख्या के दिए गए संख्या के अंकों को जोड़ दीजिए, है ना, अंकों को जोड़ देंगे और उसका योग अगर तीन से भाज्य है तो क्या हो जाएगा, वह संख्या तीन से भाज्य होगी। इसको हल करते हम लोग देखते हैं। यहाँ पर देखिएगा हम जोड़ दिए पाँच हैज़ सात नौ तीन हैज़ चार, ओके। क्या हो रहा है कि सभी अंकों को हम जोड़े हैं तो अट्ठाईस हो गया, क्या पाँच सात नौ तीन चार अट्ठाईस हो गया। और यहाँ पर दो हैज़ है, एक हैज़ यहाँ पे है, एक हैज़ यहाँ पे है, तो अट्ठाईस, ओके। अब हम हैज़ का मान क्या रखें कि उसके अंकों का जो योग हो, अंकों का योग तीन से भाज्य हो। तो यहाँ पर विकल्प से हम लोग देख रहे हैं कि विकल्प से क्या रखना पड़ेगा, दो गुणे यहाँ पर सात रखें हैज़ का मान, क्योंकि विकल्प में सात रखेंगे तभी सात दूना का चौदह, चौदह अट्ठाईस क्या होगा बयालीस, और यहाँ पर हैज़ का मान क्या हो जाएगा हमारा सात हो जाएगा। तो हैज़ का मान क्या रखना पड़ेगा हमको, तो सात रखना पड़ेगा विकल्प से, है ना। यहाँ पर विकल्प को ध्यान देना पड़ेगा हमको, क्योंकि अगर अट्ठाईस दिया है ना, अट्ठाईस दिया है। यहाँ पर हमको क्या करना है कि बयालीस ला रहे हैं। हम तो जानते हैं कि आपका तीस भी क्या होता है, तीन से भाज्य होता है ना, है ना। तो विकल्प में तो कोई उसका ऑप्शन है नहीं तीस का, क्योंकि अगर एक यहाँ पर रखते तो भी क्या होता, दो एकम दो और अट्ठाईस तीस हो जाता, तीन से भाज्य हो जाता। लेकिन एक आपका ऑप्शन किसी ऑप्शन में नहीं दिया है, इसीलिए क्या होगा, ऑप्शन से हमारा क्या होगा, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। ओके, आशा करता हूँ ये भी आपका क्लियर होगा। अगला क्वेश्चन नंबर टू पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं कि बोला है कि सत्रह हैज तीन यदि तीन से भाज्य है तो हैज के स्थान पर कौन सी संख्या होगी। यहाँ पर आपको सुविधा के दृष्टि से हमने वैसे अभी आपका यहाँ पर पहला प्रश्न तो क्लियर हो गया होगा। यहाँ पर आप लोग सिर्फ देखते हैं इसका आंसर बोलेंगे क्या, एक और सात को जोड़िए, है ना, आठ हो गया, और यहाँ पर आठ हो गया, तीन ग्यारह हो गया। हैज का मान क्या हो सकता है, हम लोग जानते हैं कि बारह तो तीन से भाज्य है ना, देख लीजिए एक सात प्लस हैज प्लस तीन ग्यारह प्लस हैज, यहाँ पर क्या हो जाएगा ग्यारह प्लस एक, क्यों हैज का मान एक हो जाएगा ना, इसीलिए हैज का मान क्या होगा, हैज का मान एक होगा। कैसे, बारह हो गया यहाँ पर, ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर। चलिए ठीक है, आशा करता हूँ ये भी क्लियर होगा आपको। आगे बढ़ते हैं, तीन से तो भाज्य संख्या है, अगला देखते हैं हम लोग चार से भाज्य संख्या। चार से सिंपल है आपका, सिंपल याद रखेंगे कि चार से भाज्य संख्या कौन सी होगी। तो यहाँ पर डेफिनेशन होगा आपका, चार से कोई संख्या भाज्य होगी यदि दहाई और इकाई के अंकों से मिलकर बनी संख्या चार से भाज्य हो। सिंपल कहने का मतलब है, यहाँ पर दो लिख दिए हैं दो सौ चालीस, कहने का अर्थ ये है कि दो सौ हमने चालीस लिख दिया, दहाई चार हो गया, इकाई क्या हुआ जीरो हुआ। अब ये दोनों संख्या जो है मिलकर क्या होगा, चार से भाज्य होगा, तो ये क्या है, संख्या चार से भाज्य है। क्लियर है, यदि दहाई और इकाई के अंकों से मिलकर बनी संख्या चार से भाज्य है, है ना, तो वह संख्या चार से भाज्य होगी। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर एक देखते हैं। यहाँ पर आपको तीन तीन एग्जाम्पल देकर हमने आपके कन्फ्यूजन को क्लियर करने का कोशिश किया है, है ना। और यहाँ पर देखिए दिया है कि निम्न में से दिए गए संख्या, दिए गए संख्या यहाँ पर देखिएगा मिस्टेक है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे क्या होगा, संख्या में चार से भाज्य होने वाली संख्या नहीं है। अभी संख्या दिया गया आपको पूछ रहा है कि चार से कौन सी संख्या भाज्य नहीं होगा, तो चार से कौन सी संख्या भाज्य नहीं होगा, हमको सिर्फ लास्ट वाला को देखना है, इसमें भाग तो करना नहीं हमको, सिर्फ लास्ट वाला देखिए। ग्यारह में जाएगा चार का भाग नहीं जाएगा, बस इसी यही आंसर हो जाएगा, बाकी में तो जाएगा ना, तेरह चौके बावन, दस चौके चालीस, है ना। यहाँ पर भी आपका कट जाएगा क्या, चार एकम चार, चार और चार चौके सोलह, चौदह चौके छप्पन, ये भी आपका। तो कौन सा आंसर होगा यहाँ पर, आंसर नंबर यहाँ ऑप्शन नंबर ए राइट होगा कि चार से आपका ये संख्या विभाज्य नहीं होगा, क्योंकि ग्यारह है, ग्यारह चार से विभाज्य नहीं होता है।
ओके, अगला देखते हैं पाँच का रूल। तो पाँच का भी रूल बहुत आसान है, इजी है एकदम। क्या है तो देखिए डेफिनेशन बनता है इसका कि यदि कोई संख्या पाँच से भाज्य है, यदि इकाई के अंक जीरो या पाँच है, बस सिंपल है। यदि कोई संख्या पाँच से भाज्य है, यदि इकाई का अंक जीरो या पाँच है। अब हम लिख दे पाँच डबल जीरो, पाँच डबल जीरो, पाँच सौ पचास, पाँच सौ यहाँ पर या पाँच सौ पचपन। ओके, तो लास्ट में क्या है, पाँच है, लास्ट में क्या है, जीरो है, ये संख्या पाँच से भाज्य है। देखते ही आंसर बोलिए कि हाँ, देख कर आंसर हम बोल दिए, आंसर होगा। ओके, आगे हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन बनता है कैसे। निम्न में से दिए गए संख्या पाँच से भाज्य होने वाली संख्या नहीं है। निम्न में दिए गए संख्या जो दिया जाएगा, यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया है, बोला है कि इसमें से संख्या में से पाँच से भाज्य होने वाली संख्या नहीं है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि लास्ट में पाँच है, ये भाज्य हो जाएगा, ये तो लास्ट में जीरो ना पाँच है, कोई नहीं है। तो हमारा आंसर कौन सा होगा, बी वाला होगा। ओके, ये पाँच से भाज्य हो जाएगा क्योंकि लास्ट में इकाई अंक पाँच है, इसका इकाई अंक जीरो, ये भी पाँच से भाज्य हो जाएगा। चलिए जल्दी से आगे बढ़ते हैं छठवां। अगला है हम लोग का कि छः से भाज्य संख्या। अब छः से कौन कौन सी संख्या भाज्य हो सकती है, आगे हम देखते हैं, इसका डेफिनेशन पहले देख लेते हैं। डेफिनेशन क्या है, डेफिनेशन है कि यदि कोई संख्या छः से भाज्य है, यदि वह दो और तीन, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, दो और तीन दोनों से भाज्य होना चाहिए, दो और तीन साथ में दोनों से भाज्य होना चाहिए, ठीक है ना। तो यदि कोई संख्या छः से भाज्य है तो यदि वह दो और तीन दोनों से भाज्य है, ठीक है। जैसे हम एग्जाम्पल लेंगे, यहाँ पर एक एग्जाम्पल क्या लेंगे, अगर हम यहाँ पर दो सौ चालीस लिख दिए, दो सौ चालीस लिख दिए, तो हम दो का रूल तो पता है ना हमको कि दो से कोई संख्या भाज्य होगी यदि उसके इकाई का अंक जीरो दो चार छः आठ हो। तीन से भाज्य क्या होता है कि यदि उसके अंकों का योग तीन से भाज्य है तो चार दो छः, तो छः क्या होगा, चार दो और चार जोड़ देंगे तो क्या होगा, छः होगा, अंकों का योग छः हो जाएगा जो तीन से भाज्य है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ये संख्या दो सौ चालीस क्या है, छः से भाज्य है। अब क्वेश्चन कैसे बनते हैं, क्वेश्चन आपको हम दिखाना चाहेंगे। क्वेश्चन नंबर पहला है, बोला है कि निम्न में से दिए गए संख्या में छः से भाज्य होने वाली संख्या नहीं है। आपको यही इसी तरह ऑप्शन देगा और पूछेगा कि निम्न में दिए गए संख्या में छः से भाज्य होने वाली संख्या नहीं है। तो यहाँ पर ये ध्यान दीजिएगा, दो और तीन दोनों से साथ में भाज्य होने चाहिए। हम पहला ऑप्शन देखते हैं दो से भाज्य होगा, दूसरा भी क्यों दो से भाज्य होगा, क्यों कि जीरो इसके लास्ट में है, इसके लास्ट में दो है, इसके भी लास्ट में क्या है, जीरो है, दो से भाज्य होगा। मतलब यहाँ पर सिर्फ हम लोग देख कर आंसर बोलेंगे, सुपर फास्ट हमको होना है, है ना। अगर आपको ये रूल नहीं पता होगा तो आप दो से बारी बारी से सबको विभाजित करेंगे, यानी छः से छः वाला रूल आपको पता नहीं होगा तो छः से बारी बारी से आप विभाजित करेंगे। हमको बारी बारी से विभाजित नहीं करना है। और लास्ट में देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर कि क्या हुआ कि नौ जो है ना दो से विभाजित नहीं होता है। डी ऑप्शन वाला में देखिए क्या है कि नौ दो से विभाजित नहीं होता है, है ना, इसलिए हमारा सीधा आंसर हो गया क्या, डी वाला, जो छः से विभाज्य नहीं होगा, क्योंकि ये दो से ही विभाज्य नहीं है तो तीन से क्या विभाज्यता की जांच करें, है ना, ये तो दो से पहले ही विभाज्य हमारा नहीं है। स्पष्टीकरण देना चाहेंगे आपको हम, देखिएगा ऑप्शन ए वाला में क्या है, ये तो सीधा है कि दो से भाज्य होगा। अब तीन से भाज्य कैसे होता है कि अंकों का योग अगर तीन से भाज्य हो, अंकों का योग मतलब तीन छः नौ दो सात, ये अंकों का योग है, तो तीन छः नौ दो सात को जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा, है ना, तो ये तीन से भाज्य है। आगे चलते हैं बी वाला, आठ दो तीन छः दो आठ, आठ दो तीन छः दो, है ना, और यहाँ पर इन सबको अगर हम लोग जोड़ दें कि आठ दो तीन छः दो को क्या होगा, इक्कीस होगा, जो तीन से विभाज्य है। दो से तो पहले विभाज्यता की जांच कर चुके हैं। डी वाला में देखिए सभी अंकों को जोड़ दीजिएगा, छः तीन नौ पाँच दो नौ, इन सबको अब जोड़ देंगे आप तो क्या हो जाएगा, चौंतीस। तो डी वाला क्या है, चौंतीस तीन से भाज्य थोड़ी होता है, इसीलिए हमारा आंसर क्या था, डी वाला। सी वाला का वैसे ही है, आपको सभी अंकों का योग क्या हो रहा है, इसका सत्ताईस हो रहा है, इसीलिए आंसर क्या होगा इसका, डी वाला। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला देखते हैं अगला रूल क्या है। तो अगला रूल छः के बाद क्या होगा, सात होगा। बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, बहुत इंपॉर्टेंट, एग्जाम का फेवरेट है सात वाला। देखते हैं और इसको थोड़ा हम लोग समय लेंगे क्योंकि देखिए एग्जाम में बहुत बार इसको पूछा जाता है और इस पर क्वेश्चन भी बनेगा, आपको हम क्वेश्चन भी दिखाएंगे। देखते हैं यहाँ पर, ये देखिए सात से संख्या कोई विभाज्य होगा, डेफिनेशन है आपका, यदि कोई संख्या सात से भाज्य है, ठीक है, यदि दिए गए संख्या के इकाई अंक का दो गुना, अब यहाँ पर कोई संख्या अगर हम लिख दें और उसका इकाई अंक का दो गुना, इकाई के अंक छोड़ने पर बनी संख्या में से घटाने पर बनी संख्या यदि सात से भाज्य हो, है ना। कहने का अर्थ क्या है हमारा कि कोई भी संख्या अगर सात से भाज्य होगा यदि उसके इकाई का अंक, है ना, इकाई का अंक का दो गुना, जैसे अगर हम यहाँ पर लिख दें सात, यहाँ पर हम लिख दें कि पैंतीस, है ना, तीन सौ पचास, एक एग्जाम्पल दे के हम आपको समझाना चाह रहे हैं। यहाँ पर एग्जाम्पल दे रहे हैं कि तीन सौ पचास का है। अब इकाई का अंक क्या है, शून्य है ना, इकाई का अंक हमारा क्या है, शून्य है, तो शून्य में कितनी भी संख्या से गुणा करिए क्या होगा, उसका मान शून्य ही होगा। चलिए इकाई का दो गुना करते हैं उसका मान क्या होगा, शून्य ही होगा ना, शून्य होगा। इकाई के अंक छोड़ने पर बनी संख्या, इकाई का अगर अंक हम छोड़ दें तीन सौ पचास में तो क्या बचेगा, पैंतीस बचेगा ना, पैंतीस बचेगा। अगर इसमें जीरो को घटाएं तो क्या होगा इसका मान, इसका मान भी पैंतीस ही होगा। सिंपल क्या होगा, पैंतीस होगा। हम जानते हैं कि पैंतीस क्या है, सात से भाज्य है। सिंपल एक छोटा सा एग्जाम्पल हम दिए हैं। संख्या कोई भी हो सकती है, बड़ी भी हो सकती है, छोटी भी हो सकती है, लेकिन आपको अगर ये रूल समझ में आ जाएगा तो कितनी भी बड़ी संख्या होगी आप उसको सॉल्व कर देंगे, ठीक है ना। आशा करता हूँ ये भी आपको समझ में आया होगा। एक बार आपको हम एग्जाम्पल दिखाना चाहेंगे। एग्जाम्पल क्या है यहाँ पर, तीन सौ तिरालीस, चौबीस सौ एक, सोलह हज़ार आठ सौ सात। अब इसको हम लोग हल करेंगे। देखिए तीन सौ तिरालीस है ना आपका, तीन सौ तिरालीस क्या एग्जाम हम हम लोग डेफिनेशन से आते हैं, तीन सौ तिरालीस को लेते हैं। देखिए ठीक है, यहाँ तक हम लोग पढ़ते हैं कि दिए गए संख्या के इकाई के अंक का दो गुना, इकाई का अंक क्या हो जाएगा, तीन दूना के छः होगा ना, तीन दूना के छः तो होगा, दो गुना हो गया। इकाई के अंक छोड़ने पर बनी संख्या, इकाई का अगर अंक हम तीन को छोड़ दें तो संख्या क्या बनेगी, चौंतीस बनेगी ना, चौंतीस, चौंतीस में से छः घटाइए अट्ठाईस, मतलब अट्ठाईस तो सात से भाग है, भाज्य है ना। यहाँ पर आपको दिखाना चाहेंगे इकाई के अंक अगर छोड़ देते हैं तो क्या बनता है, चौंतीस बना था इसमें, हम आपको बता चुके हैं, ठीक है। उसी प्रकार बी वाला ऑप्शन देखते हैं, बी वाला ऑप्शन क्या है, चौबीस सौ एक है। अब यहाँ पर क्या है, इकाई का अंक क्या है, एक है, है ना, तो इकाई के अंक का दो गुना, ये डेफिनेशन आप याद रखिएगा, सिंपल डेफिनेशन आप याद रखेंगे। कितनी भी बड़ी संख्या दे आप भाज्यता से संबंधित आप रूल को बता देंगे, ये संख्या किस अंक से या संख्या से विभाजित है, तो ये सात से विभाजित है कि नहीं, तो इसकी जांच हम लोग करते हैं। अब देखिए इकाई का अंक क्या है, एक है, इसका दो गुना करते हैं तो एक का दो गुना क्या होगा, दो ही होगा ना, एक का दो गुना दो होगा, ठीक है। अब एक को हम छोड़ देंगे, क्यों कि इकाई के अंक छोड़ने पर इकाई का अंक हम लोग छोड़ देंगे, बनेगा क्या, दो सौ चालीस बनेगा। अब दो जब घटाएंगे हम लोग तो दो घटाएंगे तो क्या होगा इसका, दो सौ चालीस में से दो सौ अड़तीस होगा। अब फिर भी आपको अगर कन्फ्यूजन हो कि ये तीन सात से भाज्य है कि नहीं है, ये तो तीन अंक में आ गया, दो अंक में होता तो हम लोग जल्दी से उसको कटा देते, ठीक है। वही रूल रिपीट कर देना है, सेम रूल रिपीट कर देना है, क्या कि इकाई वाली संख्या, ठीक है, इकाई वाली संख्या देखिए क्या है, आठ है, तो इकाई वाली संख्या का दो गुना क्या है, आठ दूना के सोलह, ठीक है। अब इकाई वाली संख्या को छोड़ दीजिए, बचा क्या, तेईस, तो तेईस में से सोलह जाएगा, क्या बचेगा, सात। सिंपल हो गया, सात तो, तो सात से विभाज्य ना होगा। चलिए एकदम क्लियर हो गया ना, एकदम दिमाग में हम लोग ठोक लेंगे इस रूल को। सी वाला क्या है कि सोलह हज़ार आठ सौ सात, ये थोड़ा बड़ा है लेकिन वही रूल लगेगा, रूल सेम रहेगा सब में। रूल देखते हैं क्या है कि लास्ट वाली संख्या क्या है, सात है ना, तो इकाई संख्या का दो गुना है ना। आपको दो तीन एग्जाम्पल देकर इसलिए हम समझा रहे हैं कि आप गलती ना करें, एग्जाम में गलती ना करें, आप राइट आंसर देकर आएँ। तो सात का दो गुना क्या होगा, चौदह होगा। अब इकाई संख्या हम छोड़ दें, इकाई संख्या छोड़ दीजिए, सात को छोड़ दीजिए, बनेगा क्या, तो सात को जब हम यहाँ से हम छोड़ देंगे तो क्या बनेगा, सोलह सौ अस्सी, तो सोलह सौ अस्सी यहाँ पे हो गया ना। अब जो इकाई का दो गुना किया उसको घटा दीजिए, क्योंकि क्या है इकाई के अंक छोड़ने पर बनी संख्या में से घटाने पर, तो बनी संख्या क्या है सोलह सौ अस्सी। अब उस संख्या में से घटा देंगे चौदह को, क्योंकि सात दूना के चौदह हो गया क्या है सोलह सौ छाछठ। अब देखिए चार अंक है, फिर आप कहेंगे कि ये दो अंक होता तो बढ़िया होता, ठीक है। तो लास्ट वाला अंक को यहाँ इकाई अंक क्या है छः है, तो छः दूना के बारह, छः दूना के बारह हुआ ना। अब छः को जब हम यहाँ पर छोड़ देंगे तो क्या बनेगा एक सौ छाछठ बनेगा ना, एक सौ छाछठ बनेगा। एक सौ छाछठ में से बारह को घटाइए एक सौ चौवन हुआ। फिर आप कह रहे हैं तीन अंक है, सेम रिपीट करिए। अब रिपीट करेंगे तो देखिए यहाँ पर एक सौ चौवन बनाना। अब चार का दो गुना क्या होता है आठ होता है। हमें अगली में वैसे सेम करना है आपको, जिसका दो गुना करना है उसको छोड़ दीजिए, जिसका दो गुना हम किए उसको छोड़िए। तो यहाँ पर चार का दो गुना किए हैं, चार को छोड़िए, पंद्रह हुआ, पंद्रह में से आठ जाएगा सात, सिंपल हो गया कि सात से तो विभाजित है, ओके। और इसको दिमाग में एकदम रट लीजिएगा, एकदम बैठा लीजिएगा, क्योंकि सात का बहुत इंपॉर्टेंट रूल है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आठ वाला। आठ वाला सिंपल है, है ना। आठ वाले पर चलते हैं। आठ वाला हमारा सिंपल रूल है और आठ वाले पे क्या है कि आठ से भाज्य संख्या, ठीक है, आठ से भाज्य संख्या कौन कौन सी संख्या भाज्य हो सकती है, सिंपल रूल है, आप एक बार पढ़ेंगे याद हो जाएगा। देखिए एकदम आसान, देखिए कैसे, यदि कोई संख्या आठ से भाज्य है, यदि दिए गए संख्या के सैकड़ा, दहाई, इकाई से बनी संख्या आठ से भाज्य है। जैसे अगर हम यहाँ पर देखिए क्या है कि सैकड़ा, दहाई, इकाई है ना, तीन पीछे से तीन अंक अंक है ना। तो यहाँ पर अगर हम करें कि दो सौ चालीस, दो सौ चालीस हो गया, आगे हम कोई भी संख्या लिख दे तैंतीस, तैंतीस, इकतीस है ना, तैंतीस बारह चालीस, ये आठ से भाज्य है तो हाँ है। हमको भाग करना है सिर्फ लास्ट वाले में, बाकी को छोड़िए आगे का, हमको लास्ट वाले में भाग करना है, लास्ट वाले तीन अंक में, क्यों? ये हो गया हमारा सैकड़ा, ये हो गया क्या दहाई, ये हो गया हमारा इकाई। अब जब आठ से भाग करेंगे क्या, आठ तिलिक के चौबीस, तीस बार में कट गया, ओके ना। चलिए आशा करता हूँ ये भी आपको समझ में आया होगा, ठीक है। अब क्वेश्चन एक बना है आपका SSC MTS 2004 में, इसी पे बन गया है। देखिए बस पूछने का रूल अलग है इसका, आपका हल होगा इसी रूल पे। बोल रहा है कि दो क्रमागत विषम पूर्णांक वाले वर्गों के बीच का अंतर हमेशा किससे विभाजित होता है। क्वेश्चन समझिएगा, बोल रहा है कि दो क्रमागत विषम पूर्णांकों वाले वर्गों के बीच का अंतर हमेशा किससे विभाजित होगा। तो विषम हम जानते हैं ना क्या होता है, हो एक होता है, तीन होता है, ओके, पाँच होता है, अब एक का वर्ग करिए, क्यों कि बोला है कि वर्गों के बीच का अंतर, तीन का वर्ग करिए, पाँच का वर्ग करिए, क्या हो जाएगा, एक का तो एक ही होगा ना, तीन का नौ होगा। यहाँ पर देखिएगा अंतर कितना है, तो अंतर आठ है, तो अंतर आठ है तो आठ से विभाजित होगा। तीन में आइए तो तीन में देखिए क्या होगा, तीन में, तीन में यहाँ पर आइए तो तीन तिली के नौ होगा, पच्चीस पचाह, पाँच वाले में आइए तो पचाह पच्चीस होगा। क्लियर है। तो यहाँ पर अगर पच्चीस में से नौ जाएगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर सोलह होगा, और सोलह किससे विभाजित है, तो सोलह आठ से विभाजित है, है ना, आठ से भाज्य संख्या है। क्लियर है आपको। हम यहाँ पर आंसर तो हमारा बी ही होगा। आगे हम आपको स्पष्टीकरण देना चाहेंगे, देखिएगा हल क्या हम लोग का, एक का स्क्वायर है ना, और यहाँ पर तीन का स्क्वायर। ओके, हम लोग क्या किए कि एक का स्क्वायर क्या होगा, एक होगा, तीन का स्क्वायर नौ होगा, हम आपको बता चुके हैं। अंतर क्या होगा, तो आठ होगा, जो आठ से विभाजित है। तीन का वर्ग क्या होगा, तो तीन का वर्ग क्या होगा, नौ होगा, और पच्चीस का वर्ग, पाँच का वर्ग पच्चीस होगा, और दोनों का अंतर क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। जो यहाँ पर सोलह लिखा है, सोलह किससे विभाजित है, तो आठ से है। आंसर हमारा कौन सा होगा, बी वाला। ओके, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। ये आपका ssc एमटीएस का क्वेश्चन था, है ना। तो इस वीडियो में बहुत सारा क्वेश्चन दिल्ली पुलिस का भी, रेलवे भर्ती बोर्ड का भी क्वेश्चन को कवर किया गया है। आगे बढ़ते हैं और वीडियो को देखते हैं कि आगे क्या है। ओके, और आगे देखते हैं हम लोग। आगे है नौ से भाज्य संख्या, ये भी फेवरेट है। देखिए यहाँ पर है कि ssc स्नातक स्तर परीक्षा उन्नीस सौ निन्यानवे का क्वेश्चन है। अब ये ssc में पूछा है नौ से भाज्य संख्या। सभी एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन आपसे पूछता ही है। नौ से भाज्य संख्या, तेरह से भाज्य संख्या, ओके ना, चौदह से भाज्य संख्या, ये सब फेवरेट है इसका। नौ वाला देखते हैं क्या होता है। डेफिनेशन हम लोग देखते हैं क्या होता है। डेफिनेशन है कि यदि कोई संख्या नौ से भाज्य है, ठीक है, यदि दिए गए संख्या के अंकों का योग नौ से भाज्य है। सिंपल आपका तीन का जैसा रूल था ना, वैसा ही नौ का है, लेकिन उसमें अंकों का योग तीन से भाज्य होना चाहिए और नौ में क्या है कि अंकों का योग नौ से भाज्य होना चाहिए। क्लियर है? ओके, अब देखिए नौ से भाज्य होना चाहिए। हमारा क्या है यहाँ पर कि क्वेश्चन बनेगा, देखिएगा ये तो क्लियर है कि अंकों का योग नौ से भाज्य होना चाहिए, दिए गए संख्या के अंकों का योग नौ से भाज्य होना चाहिए। जैसे अगर हम यहाँ पर कोई संख्या लिख दें, जैसे हम लिखे कि चार पाँच, ओके, और यहाँ पर नौ, ओके, तो चार पाँच का अंकों का योग क्या होगा, नौ, और नौ नौ अट्ठारह, यहाँ पर अंकों का योग क्या हो जाएगा, अट्ठारह। तो हम जानते हैं ना कि नौ तो अट्ठारह, नौ अट्ठारह को विभाजित कर देता है, है ना, तो क्या होगा, ये चार सौ उनसठ क्या है, नौ से विभाजित है।
क्लियर है? ओके, यहाँ पर क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर पहला दिया है कि दिए गए संख्या चौवन बत्तीस हैज सेवन, ओके, यदि नौ से विभाज्य होने वाली संख्या है तो हैज के स्थान पर कौन सा अंक होगा? स्थान पर अंक होगा। आपको चार ऑप्शन दिया है, दो, जीरो, एक, छः, कौन सा होगा? आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर आंसर करिएगा, है ना, ताकि आपकी तैयारी का पता चल सके, पता चल जाए कि आप कितना तैयारी करते हैं और कितना पढ़ते हैं। आंसर पता होगा कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। आगे बढ़ते हैं। अब ऐसे तो आंसर आप दे देंगे क्योंकि ये रूल तो हम बता दिया है ना। ओके, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसका हल क्या है। अब हम यहाँ पर सभी अंकों को जोड़ देंगे, है ना, जैसे चार, पाँच को, चार को, तीन को, दो को, हैज को, सेवन को, कैसे, तो इस प्रकार। यहाँ पर देखिएगा हम सॉल्व किया है कि पाँच चार तीन दो प्लस हैज सेवन, इन सबको हमने जोड़ दिया है, जोड़ दिए हैं तो क्या हो गया है कि पाँच चार तीन दो सात को जोड़ दिए तो क्या इसका मान आ गया इक्कीस, हैज को हैज ही लिखे हैं। अब अगर हम यहाँ पर ध्यान देते हैं कि इक्कीस के जस्ट बाद वाली संख्या हम ज्ञात करेंगे जो नौ से विभाजित हो जाएगी, तो इक्कीस के जस्ट बाद वाली संख्या कौन सी होगी, तो नौ तिली सत्ताईस, जो नौ से भाज्य होती है, है ना। हम यहाँ पर ऑप्शन के हिसाब से भी इसको चेक कर सकते हैं। पहले हम लोग ये चेक करेंगे कि इक्कीस जो यहाँ पर आ गया है, कोई भी संख्या आ गया है, उसका अगली जो संख्या है ना, अगली संख्या नौ से भाज्य होने वाली अगली संख्या कौन है, तो हम लोग यहाँ पर तो चेक कर लिए कि इक्कीस के बाद सत्ताईस आता है, ठीक है। तो इसी प्रकार हमने हल कर दिया कि इक्कीस के बाद जब सत्ताईस आता है तो ठीक है, हैज अगर हैज हम यहाँ पर क्या लिखे कि हैज बराबर सत्ताईस माइनस इक्कीस कर दिए तो हैज का मान क्या आ गया हमारा छः आ गया। ओके, या आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, क्या हैज के स्थान पर क्या रख सकते हैं, हैज के स्थान पर छः रखिए तो इक्कीस और छः सत्ताईस हो जाएगा, जो अंकों का योग क्या है नौ से भाज्य है, है ना। तो सिंपल आपका इसी तरह के क्वेश्चन को हल करने के लिए अगर रूल आपको याद रहेगा तभी हल कर पाएंगे, नहीं तो ये सभी संख्या अंक दिया है ना दो जीरो एक छः को बारी बारी से इसके स्थान पर रखिए हैज के स्थान पे, तब तो आपका एग्जाम में हो गया कल्याण। क्योंकि हमको तीस सेकंड होता है एक प्रश्न को हल करने के लिए, हम एक प्रश्न को हल करने के लिए पाँच मिनट ले लिए तो हो गया ना कल्याण, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये भी आपको समझ में आया होगा, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगला क्या है कि दस से भाज्य संख्या कौन सी है। दस से भाज्य संख्या का डेफिनेशन देखते हैं। डेफिनेशन क्या है? डेफिनेशन है यदि कोई संख्या दस से भाज्य है, है ना, यदि इकाई के अंक जीरो हो, सिंपल ये एकदम हलवा है, एकदम याद रखिएगा हलवा। क्या है कि यदि कोई संख्या दस से भाज्य है, यदि उसके इकाई का अंक क्या है शून्य हो, अब कोई भी हो सकता है सौ, है ना, एक सौ पचास, जिसके इकाई का अंक, इकाई का तो अंक समझ में आ रहा है ना, पीछे वाला अंक जीरो हो तो क्या हो, दस से भाज्य होगी। अब इसको तो आप लोग सिर्फ देखते ही आंसर बोलेंगे कि हाँ दस से भाज्य है, कैसे, तो इस प्रकार। अब देखिए ए वाला कितना भी बड़ा संख्या दे दे उससे मतलब हमको है नहीं। अब यहाँ पर देखिएगा हमको पूरा संख्या नहीं देखना है, लास्ट वाला संख्या देखिए जीरो है, हाँ दस से भाज्य है, जीरो है दस से भाज्य है, पाँच है तो पाँच थोड़ी दिया इसमें, सिर्फ जीरो होना चाहिए ना, तो ये क्या हमारा दस से भाज्य नहीं है, और ये क्या है दस से भाज्य हमारा है। पूछा है क्या कि दिन में दिए गए संख्या दस से भाज्य होने वाली संख्या नहीं है, पूछा है ना, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, सी वाला हो जाएगा, नहीं है, यही नहीं होगा ना, बाकी सब तो भाज्य है। ओके क्लियर है, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं ग्यारह से, सबसे ये ग्यारह से भाज्य संख्या। अब ग्यारह से कौन संख्या भाज्य हो सकती है, तो इसका हम लोग डेफिनेशन करते हैं, देखते हैं कि डेफिनेशन आखिर क्या होता है। तो डेफिनेशन क्या है इसका कि यदि कोई संख्या, यदि कोई संख्या ग्यारह से भाज्य है, ओके, तो यदि दिए गए संख्या के सम तथा विषम स्थानों के अंकों का योगों का अंतर जीरो हो या ग्यारह हो, आपको समझाने का हम प्रयास करेंगे, जीरो हो या ग्यारह का कोई गुणज हो, ठीक है ना। यहाँ पर तो ये क्लियर है, कहने का अर्थ क्या है, यहाँ पर देखिएगा एग्जाम्पल के साथ हम आपको समझाना चाहेंगे। यहाँ तो देखिएगा यदि दिए गए संख्या के सम तथा विषम स्थानों के अंकों का योगों का अंतर शून्य हो या ग्यारह हो, कैसे। अब यहाँ पर देखिएगा सम क्या है, अगर हम एक दो तीन चार लिख दें, यहाँ पर एक दो तीन चार हो गया, क्लियर है। तो यहाँ पर जो एक है और तीन है क्या है, विषम स्थान है, और सम स्थान क्या है, दो और चार है, ठीक है। अब यहाँ पर हम विषम स्थान वाले को काउंट करते हैं तो पाँच और यहाँ पर ये पाँच को अगर हम गिन देंगे तो पाँच पाँच क्या होगा, दस होगा, ठीक है। अब अगला अगला क्या है कि दो और चार वाले को देखिए तो पाँच पाँच दोनों है, अब पाँच पाँच क्या होगा, दस, तो दस माइनस दस क्या हो जाएगा, शून्य, बराबर शून्य हो जाएगा। तो क्या है, ग्यारह का गुणज है, है ना। मतलब सम स्थानों के अंकों का योग जोड़िए, सम स्थान में पे जो आपका यहाँ पर सम स्थान, ध्यान दीजिएगा सम स्थान हम कह रहे हैं, सम संख्या नहीं, सम स्थान। जैसे यहाँ पर एक आ गया है, एक के स्थान पे क्या है, पाँच, है ना, तो ये विषम स्थान वाला है। सम स्थान वाला क्या है, तो दो वाला है, दो, जहाँ पर दो स्थिति आ रहा है कि हम लोग काउंट किए हैं दो वाला, वो आपका सम स्थान वाला है, क्लियर है। उसी प्रकार अगर आगे हम लोग देखें तो यहाँ पे क्या है, तेरह इकसठ जीरो बावन, ओके, ये कुछ बड़ी संख्या है, अगर ग्यारह से आप भाज्य करेंगे तो बहुत समय लगेगा। एक बार आप समझ जाएंगे तो बहुत आसानी से, बहुत तेज़ गति से इसको सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, तो यहाँ पर देखिएगा हम लिख दे रहे हैं पहले आपको समझने के लिए, एक दो तीन, यहाँ पे क्या है, ये चार है, ये पाँच वाला है, और ये छः और ये सात है। इसी प्रकार अगर विषम वाला देखें तो क्या विषम वाला है, एक है, यहाँ पर छः है, और विषम स्थान वाला क्या है आगे कि जीरो है, विषम स्थान वाला लास्ट में क्या है दो है। इन सबको अगर हम जोड़ें कि एक छः जीरो दो, तो छः दो आठ एक नौ, छः दो आठ एक नौ, तो विषम स्थान वाला तो हम जोड़ दिया, अब सम स्थान वाले को जोड़ना है, तो सम स्थान पे क्या है, ये दो वाला है, तो मतलब तीन है, तीन, आगे क्या है एक है, आगे क्या है पाँच है। तो अगर हम तीन एक चार एक यहाँ पे पाँच है ना, तो पाँच एक छः और तीन नौ, तो नौ माइनस नौ क्या हो जाएगा बराबर, यहाँ पर हम कर देते हैं जीरो, तो ये क्या है जीरो आ गया। अगर जीरो नहीं आ रहा है, ग्यारह का कोई गुणा जा रहा है या ग्यारह ही आ रहा है, मतलब ग्यारह आए, ग्यारह दूना के बाईस आए, तैंतीस आए, तो क्या हो जाएगा हमारे ग्यारह से भाज्य होगा। आगे आपको क्वेश्चन हम दिखाना चाहेंगे, देखिए दिल्ली पुलिस एसआई का है, मतलब ये सभी में पूछता है, और हम यहाँ पर थ्योरी के साथ आपको क्वेश्चन कराने का भी प्रयास किया है, क्योंकि थ्योरी अगर होगा ना तो ज़्यादा बोरिंग हो जाता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं और देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला है कि दिए गए संख्या, ओके, दिए गए संख्या एक सौ छप्पन हैज़ नौ सौ बयालीस यदि ग्यारह से भाज्य होने वाली संख्या है तो हैज़ के स्थान पर अंक होगा। अगर ये आपको एग्जाम्पल बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया तो ये क्वेश्चन आप पाँच सेकेंड, पाँच सेकेंड तो बहुत हो गया, दो सेकेंड में सॉल्व कर सकते हैं। कैसे? तो यहाँ पर विषम स्थान वाले को देखिए तो एक दो तीन, मतलब यहाँ पर काउंट कर लीजिएगा, चार पाँच, हम काउंट कर रहे हैं कि आसानी से समझ में आए, छः और यहाँ पे सात, ठीक है ना। तो यहाँ पर दो वाला एक दो तीन, तो एक तीन पाँच सात, ये विषम स्थान है। अब इसको हल कैसे करेंगे यहाँ पर देख लीजिएगा आप एक बार। देखिए क्या है, यहाँ पर है कि सम स्थानों के अंकों का योग, तो सम स्थान क्या है, जहाँ पर हमारा यहाँ पर दो वाला है तो दो क्या है, सम स्थान हमारा पाँच है। अगला क्या है, तो अगला हमारा हैज जो है ना सम स्थान पे, हैज को भी जोड़ेंगे, हैज वाला चार क्या है, तो चार यहाँ पे है, चार हमारा समस्थान पे है, चार जोड़ दिए तो नौ प्लस हैज आ रहा है, ठीक है। उसी प्रकार अगर विषम स्थान वाले को देखें तो विषम स्थान क्या है, एक यहाँ पर हमारा विषम स्थान वाला यहाँ पर जो एक है, छः तो छः यहाँ पे है विषम स्थान वाला, मतलब एक सम के बाद विषम आता है या एक विषम के बाद एक सम आएगा, है ना। तो यहाँ पर आप छोड़ सकते हैं कि एक अगला होगा, फिर अगला होगा, फिर अगला होगा, ओके। तो छः के बाद क्या होगा, नौ होगा, दो होगा, इन सबको जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, मान अठारह हो जाएगा। अब तो यहाँ पर देख रहे हैं कि अब जीरो कब आएगा, ये ऑप्शन से देखिएगा जीरो कब आएगा। अगर हम यहाँ पर हैज के स्थान पर क्या रख दें कि ये तो अठारह करना है ना, तो नौ तो पहले से है, नौ अगर रख देते हैं तो क्या, क्या हो जाएगा, नौ नौ अट्ठारह, तो अट्ठारह माइनस अगर अट्ठारह हम कर दें तो क्या होगा इसका मान, इसका मान तो शून्य हो जाएगा, मतलब ये ग्यारह से भाज्य हो जाएगा। तो हैज के स्थान पर क्या होगा, तो हैज के स्थान पर आप आसानी से कह सकते हैं कि हैज के स्थान पर क्या होगा, तो नौ होगा, है ना। हमारा राइट आंसर क्या होगा, नौ होगा। क्लियर है।
चलिए आशा करता हूँ कि ये भी आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। और यहाँ पर अट्ठारह है, नीचे हम स्पष्टीकरण दिए हैं कि अट्ठारह माइनस नौ प्लस हैज, इसको हम घटाए हैं तो हैज बराबर क्या कर सकते हैं, यहाँ पर सिंपल समझिएगा कि अट्ठारह माइनस नौ, ओके, तो अट्ठारह में से नौ घटाएंगे तो नौ आएगा, इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा नौ। इसको बहुत अच्छी तरह से हमने समझाने की कोशिश किया, क्योंकि ये देखिए हर एग्जाम का फेवरेट है। सात का नियम, ग्यारह के नियम, नौ का, तीन का, आगे तेरह वाला आएगा वो भी उसका दुलरुआ है, मतलब पूछेगा सब में। ओके, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगला बारह का नियम हम लोग का क्या है, बारह से भाज्य संख्या। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं बारह वाला। तो यहाँ पर देखिएगा बारह से भाज्य संख्या, बारह से भाज्य संख्या क्या है कि बारह से भाज्य संख्या हम लोग का डेफिनेशन देख लेते हैं पहले, हमको समझ में आएगा ज़्यादा, इसलिए आगे डेफिनेशन देखते हैं हम लोग। यदि कोई संख्या बारह से भाज्य है, आप डेफिनेशन नोट करते जाइएगा क्योंकि आपको भविष्य में नोट की आवश्यकता बहुत होती है। अगर आप इस वीडियो में एक बार समझ में ना आए तो दोबारा इस वीडियो को देख लीजिएगा, दोबारा देख लीजिएगा, क्योंकि बार बार देखने से कोई गलत तो होगा नहीं, है ना। तो इसीलिए क्या कर रहा है कि यहाँ के दोबारा भी देख लीजिएगा, दोबारा भी देख सकते हैं इसको। तो एक बार आशा करिए, कोशिश करिए आपकी एक बार में समझ में आ जाए। क्या है कि यदि कोई संख्या बारह से भाज्य है, यदि वह क्या है तीन और चार दोनों से भाज्य है। यहाँ पर दिमाग लगाइएगा कि क्या होना चाहिए, तीन से भी और क्या चार से भी भाज्य होना चाहिए। तो तीन और चार का नियम तो हम पहले ही बता चुके हैं। तीन से क्या होता है, यदि कोई संख्या दिया है उसके अंकों का सभी योग कर दीजिए, पूरे अंकों को ही जोड़ दीजिए। मतलब क्या, अगर एक दो तीन पाँच है ना, मतलब बारह सौ पैंतीस से संख्या दिया है, देखना है तीन से भाज्य है तो हम क्या करेंगे, एक दो तीन पाँच को जोड़ देंगे तो तीन पाँच है ना, पाँच तीन आठ दो दस एक ग्यारह, जो ग्यारह ही क्या है तीन से भाज्य हमारा नहीं है। ओके, अगला एग्जाम्पल अगर आप चाहें तो यहाँ पर देख सकते हैं क्या दो तीन ओके डबल जीरो और यहाँ पर तीन, तेईस हज़ार तीन को अगर देखेंगे तीन से भाज्य है तो तीन से तो भाज्य है, क्यों कि दो तीन पाँच है ना, पाँच तीन आठ, यहाँ पर भाज्य नहीं है आपका तीन से। अब देखिए तीन से भाज्य नहीं है। आगे देखते हैं अगला एग्जाम्पल, अगला एग्जाम्पल क्या है कि अगला तीन पाँच जीरो जीरो एक क्या है, ये तो तीन से भाज्य है ना, कैसे कि पाँच तीन आठ और आठ एक नौ, तो नौ क्या है, नौ तो तीन से भाज्य है ना, लेकिन ये चार से भाज्य है नहीं ना हमारा, क्योंकि लास्ट में क्या होना चाहिए, ये दो अंक चार से विभाज्य हमारा होना चाहिए। कैसे, तो इस प्रकार अगर हम लिख दें चौबीस ओके जीरो, तो ये क्या है, चार दो छः, ये तीन से भाज्य है, लेकिन ये लास्ट वाला भी संख्या क्या है, चार से भाज्य है, तो ये संख्या क्या होगी, बारह से भाज्य होगी। और ध्यान दीजिएगा तीन और चार दोनों से भाज्य होना चाहिए साथ में। ओके।
यहाँ पर क्वेश्चन हमारा है कि निम्न में से दिए गए में संख्या में बारह से भाज्य होने वाली संख्या नहीं है बोला है, नहीं है ना, ठीक है। देखते हैं आखिर कौन है ये। तो एग्जाम ए वाला दिया है, ऑप्शन देखिएगा ए वाला कि छियालीस। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं स्पष्टीकरण इसका क्या है आखिर। तो यहाँ पर देखिएगा ए वाला है क्या छियालीस बीस। अब छियालीस बीस का हम लोग आगे देखते हैं। ओके, तो छियालीस बीस क्या है, तो छियालीस बीस जानते हैं कि यहाँ पे तो बीस क्या है, चार से भाज्य। अब हम लोग चार से भाज्यता की जांच कर चुके हैं, सब चार से भाज्य है। तीन से भी भाज्यता की हम लोग जांच कर रहे हैं, तो सभी अंकों को जोड़ना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पर हम सभी अंकों को जोड़ दिए हैं, ए वाला, बी वाला, सी वाला, डी वाला। तो ए वाला तो बारह हो रहा है सभी अंकों का योग, ये तीन से भाज्य है। बी वाले का पंद्रह हो रहा है, तीन से भाज्य है। सी वाले का बारह हो रहा है, ये तीन से भाज्य है। डी वाले का तेईस हो रहा है, क्योंकि ये तीन से भाज्य नहीं होगा डी वाला, तो आंसर हमारा कौन सा होगा, डी वाला, क्योंकि क्या पूछा है कि होने वाली भाज्य संख्या नहीं है, जब नहीं है तो डी नहीं है। क्लियर है? ओके, आशा करता हूँ ये भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। और यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अवश्य करिएगा, क्योंकि इसी प्रकार हम ट्रिकी क्वेश्चन है ना आपके लिए खोज खोज कर लाते रहेंगे। तो आप चैनल सब्सक्राइब किए रहेंगे तभी आप सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा आपको। आगे बढ़ते हैं, तेरह से vibhajyata ka niyam देखते हैं, तेरह से vibhajyata ka niyam देखते हैं, तेरह से भाज्यता। ओके ओके, आगे बढ़ते हैं, तेरह से vibhajyata ka niyam देखते हैं। चलिए, तेरह से भाज्य संख्या बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, देर हो सकता है लेकिन आप पूर्ण सीखें, देर तो होगा है ना, क्योंकि अगर हम ये सब सीख लिए होते आगे तो अभी सीखने की आवश्यकता नहीं पड़ती। ये पढ़ लिए होते आगे जब हम लोग क्लास नाइन टेन में थे तो ये अभी पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती है ना। तो जल्दीबाजी मत करिए है ना, क्योंकि तैयारी जब पूर्ण होगा, जब तैयारी पूर्ण होगा तभी आपको सफलता मिलेगी। आगे देखते हैं कि तेरह से भाज्य संख्या, तो तेरह से भाज्य संख्या कौन हो सकती है, डेफिनेशन देखते हैं। यदि कोई संख्या है ना, यदि कोई संख्या तेरह से भाज्य है, ध्यान दीजिएगा, आगे बढ़ते हैं, यदि दिए गए संख्या के इकाई का अंक का चार गुना। अब यहाँ पर हम आपको एक नोटिस देना चाहेंगे कि जो हम लोग का सात से vibhajyata ka niyam था ना, सात से सेम आपका यही बनेगा, लेकिन अंतर क्या है आप देख सकते हैं। उसमें क्या था कि इकाई का अंक में दो से गुणा करना था सात वाले में, लेकिन इसमें क्या है चार से गुणा करना है करना है। एक बार आपको डेफिनेशन हम पढ़ दे रहे हैं कि दिए गए इकाई के अंक का चार गुना करना है, ओके, चार से गुना, इकाई की अंक छोड़ने पर बनी संख्या में से जोड़ने पर बनी संख्या यदि तेरह से भाज्य हो। अब लीजिए, अंतर यह है कि सात वाले में क्या था कि दो से गुणा करना था, दो से गुणा करना था, लेकिन तेरह वाले में क्या है कि तेरह वाले में हमको चार से गुणा करना है। ओके, सात वाले में हमको इकाई का जो अंक छोड़ रहे थे, जो संख्या बन रही थी, उसमें क्या करना था, माइनस करना था, लेकिन इसमें क्या करना है कि प्लस करना है। अंतर यही है, बाकी रूल आपका सेम चलेगा। ठीक है, ओके, तो एक बार रिपीट करना चाहेंगे कि यदि कोई संख्या तेरह से भाज्य है, यदि दिए गए संख्या के इकाई के अंक का चार गुना, जो लास्ट वाला संख्या होगा ना इकाई वाला, उसका चार गुना करना है और उस इकाई के अंक को छोड़ देना है, मतलब जिसको चार गुना करना है उसको छोड़ दीजिए। ओके, छोड़ देंगे तो जो संख्या बचेगी उसमें से जो चार गुना किए रहेंगे उसको घटा देना है, सॉरी घटाना नहीं है, जोड़ना है। ओके, क्योंकि घटाने वाला नियम साथ में था, इसमें जोड़ने वाला नियम है, तो इसमें क्या करना है कि जोड़ देना है हमको। ओके, तो जोड़ने पर बनी संख्या तेरह से भाज्य हो तो संख्या तेरह से भाज्य होगी। ओके, क्लियर है। अब आगे बढ़ते हम हम लोग देखते हैं कि निम्न में दिए गए संख्या में तेरह से भाज्य होने वाली संख्या नहीं है। अब यहाँ पर नहीं है पूछा है, तो आगे हम लोग यहाँ पर ऑप्शन ए है, बी है, है ना, राइट आंसर कौन होगा, ए बी सी डी कौन होगा। तो हम लोग स्पष्टीकरण देखना चाहेंगे। देखिएगा ए वाला का स्पष्टीकरण क्या है कि आठ सौ चौरासी है ना, ध्यान से समझिएगा एक एग्जाम्पल, उसके बाद आपको बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है। आठ सौ चौरासी है तो अगर हम इकाई का अंक देखें तो इकाई का अंक इसमें क्या है, चार है ना, इकाई का अंक क्या है, चार है। अब चार का जब चार गुना कर ही देंगे, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, चार का जब चार गुना कर देंगे तो चार चौके सोलह होगा। अब इकाई के अंक में चार से हमको गुणा ही करना है, उसको चार गुना करना है, सोलह कर दिया, यहाँ पर सोलह हो गया। चलिए अब जब इकाई का अंक यहाँ से हम छोड़ देंगे तो बनेगा अंक संख्या क्या, अट्ठासी बनेगा। और अट्ठासी में इसमें जोड़ना है, घटाना नहीं, हमको जोड़ना है। तो अट्ठासी में क्या, जब चार गुना हम लोग कर दिए, सोलह जोड़िए एक सौ चार। फिर आप सोचेंगे ये तो तीन अंक का हो गया, दो अंक का होता तो हम लोग तेरह से भाजक कर लेते। चलिए ठीक है, सेम वही रूल को रिपीट कर देना है, ठीक है। लास्ट में देखिए क्या अंक है, तो चार है, ठीक है चार है, तो अब चार का चार गुना वही सेम है, क्या सोलह आ जाएगा ना, चार का चार गुना सोलह। अब यहाँ पर आगे जब बढ़ेंगे तो जब चार को हटा देंगे, जिसका चार गुना करना है, जिस इकाई अंक का उसको हटा देना है, बचा संख्या क्या दस, तो दस तो बच गया और चार सोलह जोड़ दीजिए छब्बीस हो गया। तो तेरह दूना के क्या होता है छब्बीस, जो तेरह से क्या है, तेरह से भाज्य है, तो ये हमारा पहला ऑप्शन तो हो जाएगा, ये तो भाज्य है पहला ऑप्शन। ओके, अब देखते हैं दूसरा हमारा ऑप्शन जो है बी वाला, इक्यानवे सौ वाला, इक्यानवे सौ में तो ये जीरो जीरो है ना, ठीक है। हम क्या करते हैं कि ये जीरो को छोड़ देते हैं, क्योंकि जीरो में चार से गुणा करिए, पाँच से गुणा करिए, दस से गुणा करिए, क्या मतलब है, है ना। अब ये जीरो को छोड़ देते हैं, अब अगला जीरो से बढ़ते हैं हम, अगला जीरो क्या करते हैं, फिर गुणा करते हैं जीरो से, तो जीरो ही होगा। अब अंक संख्या हमारा क्या बना, इक्यानवे बना ना। अब इक्यानवे में जीरो जोड़िए इक्यानवे होगा। अब हम जानते हैं कि इक्यानवे तो तेरह सत्ते इक्यानवे भाज्य है तेरह से, ओके, तो बी वाला भी भाज्य है। अब देखते हैं सी वाला, सी वाला क्या है कि नौ सौ पचहत्तर, नौ सौ पचहत्तर भाज्य तेरह से, हाँ। अब क्यों भाज्य है, क्योंकि अब देखिए लास्ट में क्या है अंक इसका पाँच है, पाँच का जब चार गुना करेंगे तो पंचौ के चार गुना करिए, पंचौ क्या होगा बीस होगा ना, यहाँ पे बीस हो गया। अब जब इकाई के अंक को छोड़ भी देना है, जिसका चार गुना, जिस इकाई के अंक को चार गुना करना है उसको छोड़ देना है।
जब छोड़ देंगे तो क्या बनेगा, संतानवे बनेगा। तो संतानवे में बीस जोड़ेंगे तो क्या होगा, एक सौ सत्रह। अब भी तीन अंक है। अब आप कहेंगे कि फिर तीन अंक है, ठीक है, तीन अंक है तो सात में चार से गुणा करिए इकाई अंक वाला, है ना, इकाई अंक में चार से गुणा करना, सेम रिपीट करना है। चार से गुणा किए तो अट्ठाईस हो गया। अब यहाँ पर क्या बचा कि ग्यारह संख्या बच गई। अब ग्यारह में जब अट्ठाईस जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, उनतालीस। आप जानते हैं कि विभाजित हो ही जाएगा उनतालीस, है ना, तेरह तिया उनतालीस। तो लास्ट में जो बचा वही हमारा क्या होगा, आंसर होगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं तो बानवे में जीरो जोड़िए जो सेम इक्यानवे जैसा है, आप इसको देख लीजिएगा, ओके। और यहाँ पर बानवे तो तेरह सत्ते इक्यानवे होता है, बानवे हमारा तेरह से विभाजित थोड़ी होता है, तो आंसर कौन सा होगा, डी वाला, ओके। डी वाला राइट आंसर हमारा होगा, क्योंकि यहाँ पूछा है क्या, संख्या विभाज्य नहीं है पूछा है, नहीं है तो बानवे सौ नहीं है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं और चौदह का विभाज्यता से नियम देखते हैं। चौदह से, चौदह से vibhajyata ka niyam kya hai, यहाँ पर देखिएगा चौदह से vibhajyata ka niyam, ओके। अब हम लोग देख लेते हैं कि चौदह से vibhajyata ka niyam आखिर क्या है। अब देखिए यहाँ पर यदि कोई संख्या चौदह से भा भाज्य है, ओके, यदि कोई संख्या चौदह से भाज्य है, यदि वह दो और सात दोनों से भाज्य है। अब आगे तो आप लोग दो और सात का रूल तो पढ़ ही चुके हैं ना, इसको बनाने में देर थोड़ी होगा, ठीक है ना। यदि कोई संख्या चौदह से भाज्य है तो क्या होगा, दो और सात दोनों से भाज्य होना चाहिए साथ में, इतना याद रखिएगा कि साथ में भाज्य होना चाहिए, दो और सात से दोनों से, ठीक है, ओके। अब आगे देखते हैं कि दो और सात से, तो यहाँ पर देखते हैं ऑप्शन नंबर ए को, क्या है, छियालीस बीस, सैंतीस दस, तिरपन चालीस, इकसठ अट्ठासी। अब तो यहाँ पर देख रहे हैं कि सब दो से भाज्य है, क्यों कि दो से भाज्य में क्या होता है कि यदि इकाई का अंक जीरो दो चार छः आठ है तो वह दो से संख्या भाज्य है। अब सात से विभाज्यता का जांच करना है, आपको हम एक एक ऑप्शन को समझाना चाहेंगे और देखते हैं। चलिए आगे क्या करते हैं कि एक एक ऑप्शन का हम लोग स्पष्टीकरण देख लेते हैं, है ना। ये तो सब दो से भाज्य है हमारा, ओके। अब देखते हैं कि सात से सभी ऑप्शन दिया गया है भाज्य है, और जो भाज्य नहीं होगा वो क्या होगा, हमारा आंसर होगा, क्योंकि पूछा क्या है कि विभाज्य नहीं है ना, विभाज्य होने वाली संख्या नहीं है, वही हमारा राइट आंसर होगा। देख लेते हैं पहला ऑप्शन को। पहला ऑप्शन क्या है हमारा कि छियालीस बीस, और छियालीस बीस में क्या है कि सात से भाज्य का नियम हम तो जानते हैं कि इकाई के अंक, इकाई के अंक क्या है इसमें जीरो है, तो जीरो को छोड़ देते हैं। क्यों कि जीरो से अगर किसी भी संख्या में गुणा करिए तो उसका मान तो जीरो ही होगा ना, और जोड़ेंगे घटाएंगे सेम होगा, तो जीरो को छोड़िए और अगला बढ़ जाते हैं हम दो पे, और दो पे क्या करेंगे कि इसमें सात का नियम क्या है कि दो से गुणा करते हैं, ओके, दो से गुणा कर देते हैं तो दो गुना करते हैं और उस अंक को हटा देते हैं तो बनता है क्या, अगली संख्या बन जाती है। तो इसमें जब दो को हटाएंगे तो क्या बनेगा, छियालीस बनेगा। तो छियालीस में से जब दो दूना के चार को, है ना, दो गुना क्या होगा इसका, दो गुना चार होगा, और यहाँ पर संख्या क्या बनेगी, तो छियालीस बनेगी। तो छियालीस में से चार जाएगा बयालीस, जो क्या है यहाँ पर सच्छक बयालीस, सात से विभाज्य हमारा है, है ना। सिर्फ हमको सात से देखना है क्योंकि दो से तो सब विभाज्य है। ओके, अब अगला देख लेते हैं हम। अब अगला ऑप्शन बी को देखते हैं। तो ऑप्शन बी में क्या है कि सैंतीस, इस भी जीरो के मान इसको जीरो को छोड़ देते हैं, क्यों कि जीरो से हमको मतलब क्या है इसमें, है ना, छोड़ दीजिए। आगे बढ़िए, जीरो को हटाकर एक, है ना, तो एक का दो गुना कितना होगा, दो होगा, एक का दो गुना दो होगा, दो यहाँ पर हम लिख दिया है। बाकी सेम रूल है कि इकाई की संख्या को दो गुना करते हैं और इकाई के अंक को हटा देते हैं, जो संख्या बनता है तो क्या बनेगा यहाँ पे, सैंतीस बनेगा। सैंतीस को हम यहाँ पर लिख देते हैं। सैंतीस में से दो जाएगा क्या होगा, तो पैंतीस होगा। ओके, ये तो पैंतीस होगा, तो सात पच्चीस पैंतीस, ये भी विभाजित है। इकसठ अट्ठासी में आइए, इकसठ अट्ठासी वाला मतलब ये ऑप्शन नंबर डी वाला में, तो एक यहाँ पर क्या होगा, लास्ट वाली संख्या क्या है, आठ है ना, लास्ट वाली संख्या क्या है, इकाई वाला संख्या, इकाई वाला अंक बोलिए, इकाई वाला अंक जो होगा ना, तो इकाई वाला अंक क्या है, आठ है, तो आठ का दो गुना क्या होगा, सोलह होगा। अब क्या करते हैं कि इसको हटा देते हैं आठ को, तो बनेगा छः सौ अट्ठारह, छः सौ अठारह में से सोलह जाएगा छः सौ दो। अब फिर आप कहेंगे ये तो क्या है, तीन अंक में है, दो अंक में आ जाता तो बढ़िया रहता, ठीक है दो अंक में लाते हैं, तो दो अंक में क्या होगा, अब यहाँ पर ला इकाई का अंक यहाँ पर क्या बना, दो बना। अब दो दूना के चार होगा ना, दो दूना के इकाई का अंक यहाँ पर क्या बना, दो बना। अब यहाँ पर जब दो बना तो दो को यहाँ दो दूना के चार, अब बचा क्या साठ, साठ में से चार जाएगा छप्पन, तो सात आठ है छप्पन, कट जाएगा। लास्ट में ये नहीं कटेगा तो हमारा राइट आंसर क्या होगा, सी वाला होगा, ठीक है ना, क्योंकि पैंतालीस थोड़ी कटेगा सात से, है ना। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं लास्ट हमारा है पंद्रह से भाज्य संख्या, पंद्रह से भाज्य ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी देखिए। आगे बढ़ते हैं पंद्रह से। अब बहुत आसान है, इम्पोर्टेंट तो है, आसान है क्या कि अब देखिएगा पंद्रह से भाज्य संख्या, यदि कोई संख्या पंद्रह से भाज्य है तो क्या होगा, तो डेफिनेशन देखते हैं। यदि कोई संख्या पंद्रह से भाज्य है, यदि वह तीन और पाँच दोनों से भाज्य है, पाँच का नियम तो बहुत आसान हलवा है, तीन का भी और हलवा बना दिए हम लोग क्योंकि बहुत आसान हो गया, हम लोग जान गए ना, जान जाते हैं तो सब आसान हो जाता है, ठीक है। तो पाँच वाला तो नियम आसान है क्योंकि इकाई का अंक पाँच वाले में क्या होता है, इकाई का अंक अगर जीरो हो या पाँच हो तो संख्या पाँच से विभाज्य होगी, राइट है। तीन से क्या होता है कि अंकों का जो योग होता है ना, अंकों का जो योग होता है, योग क्या होगा, योग जो होगा हमारा तीन से भाज्य होगा, है ना। योग तीन से भाज्य होगा तो वह संख्या तीन से भाज्य होगी। ओके, आगे क्वेश्चन है कि निम्न में से दिए गए, जैसे ये दिया गया आपको ऑप्शन, तो निम्न में से दिए गए संख्या में पंद्रह से भाज्य होने वाली संख्या नहीं है, पंद्रह से भाज्य होने वाली संख्या नहीं है, ठीक है। तो आगे पहले हम लोग पाँच से चेक करते हैं, पाँच से क्या जीरो पाँच सबके लास्ट में है, तो जीरो तो इसके लास्ट में है, इसके लास्ट में पाँच है, इसके लास्ट में जीरो है, इकाई का अंक, तो इकाई का अंक ये तो सब तो भाज्य हो जाएगा। लेकिन पूछा क्या है कि विभाज्य नहीं है, नहीं है तो क्या डी वाला नहीं है। चलिए दोस्तों, आप लोगों ने वीडियो के एंड तक बना रहा, अपना यहाँ पर सहयोग दिया और वीडियो के अंत तक आप लोगों ने बने रहे, इसके लिए धन्यवाद। और हम लोग क्या करते हैं, एक अगले नए टॉपिक पे फिर मिलते हैं और हम आपसे विदा लेते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, हंसते रहिए, वंदे मातरम।